हेलो दोस्तों, मैं Nandan Kumar GD classes Patna से। आज हम लोग प्रैक्टिस करेंगे ratio का ssc जो क्वेश्चन पेपर है उसका 2016 से 2020 का क्वेश्चन है। तो हम लोग देखेंगे, जो चैप्टर पढ़ लिए हैं उसके बाद हम लोग अब प्रैक्टिस करने वाले हैं। तो चलिए ratio का प्रैक्टिस करते हैं। देखिए पहला क्वेश्चन है, यदि ए अनुपात बी बराबर दो अनुपात पाँच और सी अनुपात बी बराबर तीन अनुपात चार है तो ए अनुपात बी अनुपात सी बराबर है। ये क्वेश्चन पूछा हुआ है सीजीएल पीटी में 2019 का क्वेश्चन है। ठीक है, तो चलिए ऐसा क्वेश्चन हम बताए हैं जब चैप्टर पढ़ा रहे थे उसमें, तो कैसे बनाएंगे देखते हैं। देखिए ए अनुपात बी दिया है दो अनुपात पाँच दिया, ए अनुपात बी कितना है दो अनुपात पाँच, और आगे है सी अनुपात बी, सी अनुपात बी ये कितना है तो तीन अनुपात चार, तीन अनुपात चार। क्वेश्चन आपसे क्या पूछ रहा है, पूछ रहा है ए अनुपात बी अनुपात सी बराबर भाग, यानी इसका ratio कितना होगा। देखिए ऐसा क्वेश्चन हम बताए थे बैलेंस ऑफ ratio, यानी ratio को बैलेंस करके बनाया जाता है। देखिए दोनों में जो कॉमन होता है उसको बैलेंस किया जाता है। तो देखिए ए अनुपात बी और सी अनुपात बी में दोनों में कॉमन कौन है, तो देख रहे होंगे कि यहाँ भी बी है और यहाँ भी बी है। ठीक है, तो दोनों में बी है यानी बी कॉमन हो रहा है, तो इसको समान कर देते हैं। तो देखिए बी यहाँ पर है कितना पाँच, बी यहाँ पर कितना है चार। दोनों को बैलेंस करने के लिए दोनों में कुछ गुना करना होगा। तो कितना गुना करते हैं, तो यहाँ चार से गुना करते हैं और इसमें पाँच से। देखिए ये हो जाएगा चार दूना आठ और पंच को बीस, इसमें कितना हो जाएगा पाँच तिया पंद्रह और पंच को बीस। देखिए दोनों में कॉमन बी है तो बी समान हो गया है, तो बी कॉमन था तो बी को समान किए। अब लिख लेंगे वैल्यू, तो ए का ratio आठ, बी का ratio बीस और सी का ratio पंद्रह। तो आपका आंसर हो गया कितना आठ बीस पंद्रह, यही आपका आंसर है। कौन सा ऑप्शन जाएगा, तो ऑप्शन नंबर सी। ऑप्शन कौन जा रहा है, सी। एक और और समझिए कैसे बनाना है। दोनों में जो कॉमन होगा उसी को समान करना है, दोनों में जो कॉमन उसको समान करना है। तो बी और बी दोनों में कॉमन क्या है, बी, तो बी की संख्या को समान कर लीजिए। तो बी यहाँ था पाँच, बी यहाँ पर है चार, दोनों को समान करने के लिए तो बी के मान में यहाँ पर चार से गुना और यहाँ पर पाँच से गुना। देखिए बीस यहाँ पर आ गया, यहाँ भी गुना करके बीस आ गया, यानी ए अनुपात बी का ratio हो गया आठ अनुपात बीस, आठ अनुपात बीस, और सी अनुपात बी का ratio पंद्रह अनुपात बीस। अब लिख सकते हैं ए का वैल्यू आठ, बी का वैल्यू बीस और सी का वैल्यू पंद्रह। ठीक है, चलिए आते हैं दूसरा क्वेश्चन। ये दूसरा क्वेश्चन में है, यदि ए अनुपात बी बराबर पाँच अनुपात आठ और बी अनुपात सी बराबर तीन अनुपात चार है तो ए बी सी बराबर कितना है, यानी ए बी सी का ratio कितना है ये पूछ रहा है। तो जैसे पिछला क्वेश्चन बताए थे उसी तरह से क्या करना है, ratio को बैलेंस करना है, जो कॉमन होगा उसको बैलेंस करना है। तो क्या करना है आपको, देखिए ए अनुपात बी बराबर पाँच अनुपात आठ और बी अनुपात सी बराबर तीन अनुपात चार। देखिए दोनों में कॉमन कौन है, बी है। दोनों में कॉमन कौन है, बी। बी को समान कीजिए तो बी यहाँ पर है आठ और बी यहाँ पर कितना है तीन। तो समान करने के लिए क्या कीजिएगा, इसमें तीन से गुना कर देना है, इसमें कितना से गुना, आठ से। तो ये हो जाएगा पाँच तिया पंद्रह और आठ तिया ही चौबीस, यानी ए और बी का ratio हो गया पंद्रह अनुपात चौबीस। यहाँ कितना हो जाएगा बी और सी, तो ये हो जाएगा आठ तिया चौबीस और आठ चौको बत्तीस, यानी बी और सी का ratio यहाँ कितना हो गया चौबीस अनुपात बत्तीस। देखिए ध्यान दीजिएगा, ए अनुपात बी और बी अनुपात सी दोनों में बैलेंस कौन है, बी, तो बी को समान कर लिए। अब लिखेंगे ए बी और सी। देखिए ए का वैल्यू कितना है पंद्रह, बी का अनुपात कितना है चौबीस और सी का अनुपात कितना है बत्तीस। ए बी सी का अनुपात आ गया पंद्रह चौबीस बत्तीस। यही क्वेश्चन पूछ रहा था। तो क्या करना है, जो बैलेंस होगा बैलेंस को करके समान करके अब बना देना है, ए बी सी का ratio मिल जाएगा। चलिए आते हैं तीसरा क्वेश्चन। देखिए तीसरा क्वेश्चन जो है वो ssc C G L P T दो हज़ार सत्रह का है, दो हज़ार सत्रह का, दो हज़ार सत्रह में पूछा है क्वेश्चन। देखिए दिया है थ्री ए बराबर टू बी बराबर फोर सी, यानी थ्री ए का मान टू बी के बराबर और ये दोनों का मान किसके बराबर, फोर सी के बराबर, यानी सब आपस में बराबर है, ठीक है, बराबर है। तो ऐसा कैसे बनाएंगे, तो ए बी और सी का ratio निकालना है। बहुत आसान क्वेश्चन है, देखिएगा ध्यान से, बहुत आसान क्वेश्चन है। देखिए ए का वैल्यू निकालना है, ठीक है, ए का कितना निकालना, ए का, तो जिसका निकालना हो उसको यहाँ पर ढक दीजिएगा, जिसको निकालना हो वहाँ उसको ढक देना है और बाकी को गुना करना है। तो बाकी कौन कौन बचा, दो गुना चार, ये दोनों बचा, इसको गुना करना है। तो दो गुना चार कितना हो जाएगा आठ, तो इसके नीचे लिख देंगे दो चको आठ। अगर बी का वैल्यू निकालना है तो बी वाला को ढक दीजिए, बी वाला को ढक दीजिए और बाकी को गुना कीजिए, तो तीन गुना चार, तो तीन गुना चार कितना हो जाएगा बारह, तीन गुना चार कितना हो जाएगा बारह। और सी का वैल्यू निकालना है तो सी को ढक दीजिए और बाकी को गुना कीजिए, तो हो जाएगा दो गुना तीन, कितना हो जाएगा दो गुना तीन छः।
तो आ गया ए अनुपात बी अनुपात सी का ratio आठ अनुपात बारह अनुपात छः। देखिए अब यहाँ पर ही तीनों में कुछ कॉमन होगा, ठीक है, कॉमन तो कॉमन कर लिया जाता है। तो तीनों में कॉमन कितना होगा, तो तीनों में कॉमन हो जाएगा दो। देखिए दो चको आठ, दो छक बारह, दो तिहाई छः, तो हो जाएगा दो चको आठ, दो छक बारह, दो तिहाई छः, यानी आंसर आ गया चार छः तीन। देखिए चौथा नंबर क्वेश्चन है five A minus three B अनुपात four A minus two B बराबर दो अनुपात तीन हो तो ए अनुपात बी बराबर है। क्वेश्चन है C G L P T दो हज़ार उन्नीस का। देखिए जब हम चैप्टर पढ़ा रहे थे तो उसमें बताए थे कि ए अनुपात बी बराबर सी अनुपात डी रहे तो इसको समानुपात का केस बोला जाता है। क्या बोला जाता है? समानुपात, यानी ए अनुपात बी का ratio और सी अनुपात डी का ratio आपस में बराबर है तो उसे समानुपात बोलते हैं, ठीक है। ए अनुपात बी इसको समानुपात भी पढ़ सकते हैं, समानुपात सी अनुपात डी। तो समानुपात के केस में बताए थे कि समानुपात में क्या होता है, अंदर अंदर एक साथ गुना होता है और बाहर बाहर एक साथ गुना, अंदर अंदर एक साथ गुना और बाहर बाहर एक साथ गुना करना है। तो यहाँ से क्या हो जाएगा, हो जाएगा ए गुना डी, ए गुना डी बराबर क्या हो जाएगा बी गुना सी, इधर से क्या हो गया बी गुना सी, ये रिलेशन निकल के आता है। तो समानुपात में याद रखना आपको, अंदर अंदर एक साथ गुना, बाहर बाहर एक साथ गुना। ठीक इसी तरह इसमें भी लागू होता है। देखिए ये पूरा मान अगर यहाँ से हो जाता है ए, ये हो जाएगा पूरा मान बी, और ये हो जाएगा सी, और ये हो जाएगा डी। तो देखिए पढ़ सकते हैं इसको, ए अनुपात बी बराबर सी अनुपात डी, यानी क्या हो जाएगा ये एक साथ गुना होगा, मतलब ये एक साथ गुना होगा और इधर से ये एक साथ गुना होगा, है ना, यही गुना करना है। तो चलिए बनाते हैं इस क्वेश्चन को। तो चलिए समानुपात में क्या हो जाएगा, अंदर अंदर एक साथ गुना और बाहर बाहर एक साथ गुना, यानी यहाँ से आ जाएगा तीन गुना फाइव ए, कितना हो जाएगा पंद्रह ए माइनस तीन गुना तीन नौ बी बराबर ये हो जाएगा दो गुना चार आठ ए माइनस दो गुना दो चार बी। अब आगे पीछे कीजिए तो ए ए को एक साथ और बी बी वाला को एक साथ, तो देखिए पंद्रह ए में से आठ ए इधर आके घट गया तो कितना बचा सेवन ए, माइनस नौ उधर जाएगा तो माइनस नौ उधर जाएगा तो प्लस प्लस पाँच प्लस नौ में से चार घट जाएगा तो कितना बचेगा पाँच बी।
अब ए अनुपात बी का ratio लिखिए, तो ए का सामने वाला वैल्यू पाँच, बी के सामने इधर तो कितना सात हो गया, पाँच अनुपात सात का ratio. यानी ऑप्शन कौन जाएगा, डी नंबर। ऑप्शन कौन जाएगा, डी नंबर। यानी इस क्वेश्चन में आपको ध्यान रखना था समानुपात का केस, अंदर अंदर एक साथ गुना और बाहर बाहर एक साथ गुना। आइए पांचवा नंबर क्वेश्चन देखते हैं। दिया है यदि x 12.8 और 64.8 का मध्यानुपाती है, तो पहले मध्यानुपाती के बारे में समझिए। मध्यानुपाती क्या होता है? मध्यानुपाती जो होता है, फार्मूला बताए होंगे जब चैप्टर पढ़ाए थे तब, कि मध्यानुपाती बराबर जो होता है वो रूट अंडर ए बी होता है। क्या होता है? रूट अंडर ए बी। मध्यानुपाती बराबर रूट अंडर ए बी। देखिए मध्यानुपाती कितना है, एक्स है, यहाँ लग सकते हैं एक्स बराबर रूट अंडर ए बी। तो ए का मान हो गया यहाँ से 12.8 और बी का मान कितना हो जाएगा 64.8, ये बी का मान। तो लगाइएगा यहाँ से 12.8 गुना चौंसठ पॉइंट आठ, इसका वर्गमूल निकाल लीजिएगा, निकल जाएगा ना। देखिए 128 को तोड़िएगा तो निकलेगा यहाँ से कितना, चौंसठ गुना दो, और 648 को तोड़िएगा तो कितना आएगा 324 गुना दो, और बट्टा में कितना हो जाएगा 100, तो 100 का वर्गमूल कितना 10, यानी सब तोड़ करके आ जाएगा 28.8। ठीक है, याद रखना है। इसका वर्गमूल निकालना है तो 128 बटा दस लिख सकते हैं और चौंसठ छः सौ अड़तालीस बटा दस लिख सकते हैं, और इसका वर्गमूल तोड़ेंगे तो आएगा 28.8। अब आते हैं आगे, दिया है y अड़तीस पॉइंट चार और संतावन पॉइंट छः का तृतीयानुपाती पद है। अब तृतीयानुपाती तो बताए होंगे तृतीयानुपाती बराबर, तृतीयानुपाती, तृतीयानुपाती बराबर क्या बताए थे, बी स्क्वायर बटा ए, बी स्क्वायर बटा ए। तो यहाँ तृतीयानुपाती कितना दिया है वाई, तो हो गया वाई बराबर, अभी हो जाएगा यहाँ से ए का मान और ये हो जाएगा बी का मान। लगाइए संतावन पॉइंट सिक्स गुना संतावन पॉइंट सिक्स बटा में अड़तीस पॉइंट चार, अड़तीस पॉइंट चार। अब इसको छोटा कर लीजिए काट कूट करके, देखिए एक अंक के बाद दशमलव, एक अंक के बाद दशमलव खत्म हो गया। इसमें भागा देते हैं तो दोनों आठ से कट सकता है, आठ से काटिए, आठ चको बत्तीस, आठ चको बत्तीस और अठेठी चौंसठ, आठ से यहाँ काट लेते हैं, आठ सते छप्पन आठ सत्ते छप्पन और आठ दूना सोलह, और कटेगा कटेगा तो चौबीस दूना अड़तालीस, चौबीस तिया बहत्तर, यानी संतावन पॉइंट सिक्स गुना थ्री बटा दो आ गया। कितना आ गया इसका मान? तो संतावन पॉइंट सिक्स गुना थ्री बटा दो, ये वाई का मान निकला। ठीक है, अब हमको पूछ क्या रहा है? तो पूछ रहा है टू एक्स अनुपात वाई, टू एक्स अनुपात वाई। देखिए दो गुना एक्स का मान कितना लाए हैं? तो अट्ठाईस पॉइंट आठ अनुपात वाई का मान कितना दिया हुआ है? तो निकल के आया है वाई का मान संतावन पॉइंट सिक्स गुना थ्री बटा दो। यहाँ से काट लीजिए, देखिए अनुपात में, ठीक है, तो कटता है ऊपर ऊपर में कट जाएगा, दशमलव से खत्म, दशमलव दशमलव खत्म, ये कट जाएगा यहाँ से दो मरतबे, दो से दो खत्म हो गया, यानी कितना आ गया? दो अनुपात तीन। कितना आ गया? दो अनुपात तीन। तो आपको सिर्फ याद रखना था कि मध्य अनुपाती बराबर कितना होता है और तृतीय अनुपाती कितना होता है। तो मध्य अनुपाती बराबर रूट अंडर ए बी और तृतीय अनुपाती बराबर बी स्क्वायर बटा ए। इसको सॉल्व कीजिएगा तो टू एक्स अनुपात वाई का मान आ जाता है दो अनुपात तीन। कौन सा ऑप्शन जा रहा है? सी नंबर। देखिए छठा नंबर क्वेश्चन 2020 का क्वेश्चन है, 2020 का सीजल का करा है। दो संख्याएं पाँच अनुपात सात के अनुपात में है, यदि पहली संख्या बीस है, पहली संख्या कितना है? बीस, तो दूसरी संख्या ज्ञात कीजिए। तो देखिए बताए थे चैप्टर में तुलनात्मक विधि करके कि दिया है पहली संख्या, पहली संख्या कितना? बीस, तो यहाँ से देखिए पहला कितना हो जाएगा यहाँ से पाँच। तुलना कीजिए कि दो गो संख्या है, ये पहली संख्या और दूसरी संख्या, तो पहली संख्या दूसरी संख्या का ratio दिया है कितना? पाँच अनुपात सात, पाँच अनुपात सात। तो बोला इसमें पहली संख्या बीस है, तो हम लोग देखेंगे अनुपात में पहली संख्या कितना? पाँच। तो तुलना कीजिए कि अनुपात में है पहली संख्या पाँच, तो संख्या में कितना? बीस, तो अनुपात पाँच बराबर बीस, तो यहाँ से अनुपात एक का मान कितना जाएगा? चार। करा दूसरी संख्या कितना, करा दूसरी संख्या कितना होगा, दूसरी संख्या, तो बताइए दूसरी संख्या का अनुपात कितना है? सात, यानी एक का मान चार है तो सात का मान कितना होना चाहिए, सात का मान कितना होना चाहिए, यही पूछ रहा है। तो सात गुना चार कर लीजिए, कितना हो गया? अट्ठाईस। दूसरी संख्या कितना हो जाएगा? अट्ठाईस। दूसरी संख्या अट्ठाईस, यही आपका आंसर है। दो संख्याओं का अनुपात, दो संख्याओं का अनुपात पाँच अनुपात सात, जिसमें पहली संख्या बीस, तो हम लोग कहेंगे अनुपात में पहली संख्या पाँच, तो संख्या में कितना? बीस, तो अनुपात पाँच बराबर बीस है तो एक बराबर कितना जाएगा? चार। तो दूसरी संख्या का मान पूछा है, तो दूसरी संख्या अनुपात में कितना है? सात, तो सात बराबर कितना? सच्चाओ अट्ठाईस। देखिए इसका दूसरा विधि से भी बना सकते हैं।
देखिए इसको डायरेक्ट रूप से बनाते हैं। कह रहा है कि यहाँ पर संख्या में हमको मालूम क्या है तो बीस, तो बीस है पहली संख्या, तो जो दिया रहेगा ऊपर में, अनुपात वाला नीचे लिखेंगे। तो अनुपात में पहला कितना है पाँच, तो पाँच, अनुपात में पहला पाँच, और जिसका निकालना है उसको गुना करना है, जिसको निकालना रहेगा उसको गुना, तो निकालना क्या है दूसरी संख्या, तो दूसरी संख्या है कितना अनुपात में सात, तो सात का मान निकालना है। कर लीजिए पाँच चौको बीस, तो कितना हो जाएगा सात चौ अट्ठाईस आंसर। सातवां नंबर दिया है टू एक्स माइनस वाई का whole square plus three y minus two z का होल स्क्वायर बराबर जीरो हो तो एक्स वाई और जेड का अनुपात ज्ञात कीजिए। ये 2016 का क्वेश्चन है। कब का है? 2016 का। बहुत आसान क्वेश्चन है। देखिए इसमें थोड़ा सा अलजेब्रा का यूज होगा, ठीक है, अलजेब्रा में हम लोग पढ़ते हैं ऐसा क्वेश्चन। देखिए कह रहा है टू एक्स माइनस वाई का whole square plus three y minus two z का होल स्क्वायर का बराबर कितना है जीरो। इसका मान सोचिए, अगर इसका मान जीरो लेते हैं और इसका मान भी जीरो लेते हैं तो सोचिए जीरो का स्क्वायर कितना हो जाएगा जीरो, और जीरो का स्क्वायर कितना हो जाएगा जीरो, और जीरो जीरो जोड़ जाएगा तो कितना हो जाएगा जीरो। यानी यहाँ से पता चल रहा है कि इसका मान भी जीरो लेने पर और इसका मान लेना जीरो पर क्या हो जा रहा है, दोनों साइड बराबर हो रहा है। यानी यहाँ से आएगा टू एक्स माइनस वाई बराबर जीरो और इधर से क्या आएगा three y minus two z बराबर जीरो। यहाँ से टू एक्स बराबर वाई आ गया तो एक्स और वाई का ratio कितना हो जाएगा, यहाँ से एक्स और वाई का ratio, तो एक्स और वाई का ratio हो जाएगा वन अनुपात दो। यहाँ देखिए three y minus two z उधर जाएगा तो क्या हो जाएगा प्लस में टू जेड हो जाएगा, तो वाई और जेड का ratio कितना हो जाएगा यहाँ से दो अनुपात तीन, दो अनुपात तीन। अब बताएं ऐसा क्वेश्चन कि एक्स अनुपात वाई मालूम है और वाई अनुपात जेड मालूम हो गया तो एक्स वाई जेड का ratio कितना, क्या करना है बैलेंस करना है, ratio को बैलेंस। देखिए दोनों में कौन सा है कॉमन, दोनों में कॉमन है वाई, तो वाई को बैलेंस कीजिए, तो वाई भी यहाँ दो है यहाँ भी दो है, यानी खुद पहले से बैलेंस है। तो अब लिख लेंगे एक्स वाई और जेड का ratio, तो एक्स का मान वाई का दो और जेड का तीन, यानी ratio में कितना चल जाएगा एक अनुपात दो अनुपात तीन, यानी ऑप्शन कौन हो गया बी नंबर। तो यहीं से देख लेना था कि टू एक्स माइनस वाई का मान जीरो और three y minus two z का मान जीरो लेते हैं तो जीरो प्लस जीरो क्या होता है जीरो, यानी इसका मान भी जीरो और इसका मान भी जीरो। तो यहाँ से इस तरह से करके एक्स वाई जेड का ratio लेकर चलाएं।
देखिए आठवां नंबर में है मेंस का क्वेश्चन, जो सीजीएल मेंस 2018 में जो क्वेश्चन हुआ है, एग्जाम हुआ है, उसका क्वेश्चन कह रहा है छः और बारह का तीसरा अनुपातिक खोजे। तीसरा अनुपातिक मतलब तृतीय अनुपाती बता चुके हैं। तृतीय अनुपाती बराबर क्या होता है तो बी स्क्वायर बटा ए, अभी बताए थे। तृतीय अनुपाती बराबर, तृतीय अनुपाती बराबर क्या बताए हैं तो बी स्क्वायर बटा ए, बी स्क्वायर बटा ए। तो ये हो जाएगा छः जो है ए का मान और बारह जो हो जाएगा वो बी का मान। तो यहाँ हो जाएगा बी स्क्वायर यानी बी गुना बी, तो बारह गुना बारह भागा ए, ए कितना है छः, काटिएगा छः दूनी बारह, दो गुने बारह कितना हो जाएगा चौबीस, दो गुने बारह कितना हो गया चौबीस, यानी छः तथा बारह का तृतीय अनुपातिक क्या हो जाएगा तो चौबीस। ऑप्शन कौन जाएगा सी नंबर। तो बारह गुना बारह और भागा छः तो निकल जाएगा तृतीय अनुपाती। चलिए हम लोग देखते हैं नौवां नंबर क्वेश्चन जो ssc के एग्जाम में टेन प्लस टू में पूछा है 2019 में एलडीसी में, टेन प्लस टू मतलब एलडीसी, ठीक है, ssc का एलडीसी का एग्जाम जो 2019 में हुआ है उसका। तो बोला है तीन चार नौ, तीन चार नौ के चतुर्थानुपाती। तो पहले चतुर्थानुपाती निकाल लीजिए, किसका किसका, तीन और चार नौ का, तो तीन चार नौ का क्या निकालना है चतुर्थानुपात। तो चतुर्थानुपात पूछेगा तो यहाँ मान लीजिएगा एक्स, एक्स क्या माने हैं चतुर्थानुपात। अब क्या हो जाएगा, समानुपात में बताए थे अंदर अंदर एक साथ गुना और बाहर बाहर एक साथ गुना, अंदर अंदर एक साथ बाहर बाहर एक साथ। तो बताइए यहाँ से x का मान कितना आ जाएगा, तो हो जाएगा थ्री गुना एक्स, थ्री एक्स बराबर चार गुना नौ, चार गुना नौ, ये कट जाएगा यहाँ से तीन तिहाई नौ, यानी x बराबर कितना आ गया बारह, x बराबर कितना आ गया बारह, यानी चतुर्था अनुपात आ गया आपका कितना बारह। अब निकालिए आगे दो और अंठानवे के मध्य अनुपाती, तो मध्य अनुपाती बराबर क्या बताए हैं, तो याद रखिएगा मध्य अनुपाती, तो मध्य अनुपाती बराबर होता है रूट अंडर ए बी, क्या होता है रूट अंडर ए बी। तो बताइए दो और अंठानवे को गुना करके और उसका वर्गमूल निकालेंगे तो कितना हो जाएगा। तो चलिए तो अंठानवे को तोड़िएगा तो उनचास गुना दो मिलेगा, तो उनचास का वर्गमूल कितना हो जाएगा सात, और दो गुना दो कितना हो जाएगा चार, चार का वर्गमूल दो आ जाएगा सात गुना दो यानी कितना चौदह, यानी मध्यानुपाती दो और अंठानवे का कितना आया चौदह। अब दोनों का ratio पूछा है तो लगाइए दोनों का ratio कितना हो जाएगा, यानी आंसर कितना हो जाएगा तो जो चतुर्थानुपात आया है उसका और मध्यानुपाती का क्या पूछ रहा है, ratio. तो बारह और चौदह का ratio पूछ रहा है। देखिए दोनों में कॉमन कितना हो जाएगा, तो दो से, तो दो छक बारह, दो सते चौदह, यानी छः अनुपात सात का ratio, यानी आंसर जाएगा ए नंबर छः अनुपात सात। तो चतुर्थानुपाती पूछेगा तो मान लीजिएगा x और अंदर अंदर एक साथ गुना, बाहर बाहर एक साथ गुना, तो x का मान निकल गया बारह, यानी चतुर्थानुपात निकल गया बारह। मध्यानुपाती पूछेगा रूट अंडर ए बी, और दोनों का ratio निकालना था, दोनों का ratio कितना आ गया छः अनुपात सात। देखिए दसवां नंबर में जो है S S C C G L P T दो हज़ार बीस का है, एकदम नया क्वेश्चन है दो हज़ार बीस का। बोला है two A plus one, A plus two, दो और पाँच समानुपात में है, तो three point five into one minus A और eight into one plus A का मध्यानुपाती क्या है। यानी ये हो जाएगा ए का मान और ये हो जाएगा बी का मान, और दोनों का मध्यानुपाती। तो मध्यानुपाती लगाने के लिए क्या कीजिएगा, रूट अंडर ए बी। तो चलिए पहले यहाँ ए का मान निकालना पड़ेगा, तो यहाँ से निकाल लेते हैं। देखिए दिया है कि टू ए प्लस वन, फिर दिया है ए प्लस टू और दो और पाँच, दो और पाँच, ठीक है। ये क्या है, समानुपात में है। तो समानुपात में अभी बताएं, समानुपात के केस में क्या कीजिएगा, अंदर अंदर एक साथ गुना और बाहर बाहर एक साथ गुना, तो यहाँ से ए का मान निकल जाएगा। तो कीजिए टू ए प्लस वन में कितना से गुना, पाँच से, तो आ जाएगा पाँच दूना दस ए प्लस फाइव और बराबर यहाँ से कितना जाएगा, तो टू ए प्लस चार। अब ए को एक साथ रखिए तो दस ए में से दो इधर आके घटेगा तो कितना बचेगा आठ ए बराबर प्लस चार इधर है, प्लस चार उधर जाएगा तो माइनस पाँच हो जाएगा, तो माइनस पाँच इधर जाके घटेगा इसमें से, तो कितना जाएगा माइनस वन, यानी ए बराबर कितना जाएगा माइनस वन बाई एट। अब देखिए निकालना क्या है, three point five into one minus A और आठ इंटू वन प्लस ए का मध्य अनुपात क्या निकालना था, मध्य अनुपात मतलब रूट अंडर।
तो चलिए ए का मान कितना आया, माइनस वन बाई आठ। देखिए यहाँ रखिएगा ए का मान माइनस वन बाई आठ, तो माइनस माइनस क्या हो जाएगा प्लस, तो यानी हो जाएगा वन प्लस वन बाई आठ, यानी कितना हो जाएगा नौ बटा आठ, यानी और तीन पॉइंट फाइव को क्या लिखेंगे seven by two, seven by two. इसका मान कितना आ जाएगा तो माइनस वन बाई आठ ए का मान रख करके आ जाएगा नौ बटा आठ गुना यहाँ से तो आठ गुना यहाँ से कितना आ जाएगा तो वन में से एक घटाना है तो वन माइनस वन बटा आठ यानी कितना हो जाएगा सात बटा आठ और पूरा पर रूट। देखिए आठ से आठ यहाँ खत्म हो गया। चलिए इसका वर्गमूल निकाल लेते हैं। तो यहाँ से आ जाता है सात गुना सात उनचास, उनचास का वर्गमूल सात और नौ का वर्गमूल तीन, और नीचे आ गया आठ गुना दो सोलह, सोलह का वर्गमूल कितना हो जाएगा चार, यानी आ गया इक्कीस बटा चार, कितना हो गया इक्कीस बटा चार। इसको काटिएगा तो आ जाएगा फाइव पॉइंट टू फाइव, कितना आ जाएगा five point two five, five point two five, यही आपका आंसर है। तो कुछ नहीं, आपको याद रखना है कि समानुपात के केस में क्या करते हैं, मध्यानुपाती क्या होता है, तृतीयानुपाती क्या होता है, ठीक है। आज इसी पर क्वेश्चन पढ़े हैं, मध्यानुपाती, तृतीयानुपाती, चतुर्थानुपाती, ratio को बैलेंस करके ए बी सी का ratio निकालने के लिए, ठीक है। तो इतना रिवीजन हो गया है। अगला वीडियो में और क्वेश्चन लेकर आएंगे, दो हज़ार बीस का क्वेश्चन, दो हज़ार अठारह का क्वेश्चन, दो हज़ार उन्नीस का जो भी सीजल का एग्जाम हुआ है सो। और आपको वीडियो अगर अच्छा लगा है तो वीडियो को शेयर कीजिए और कमेंट करके बताइए कि आपको कैसा लग रहा है पढ़ने में।